Welcome to electrical store house. आज के वीडियो में हम बात करेंगे commutator के बारे में। So let's get started. Commutator is a rotary electrical switch in certain type of electric motors and generators. Commutator एक इलेक्ट्रिकल रोटेटिंग डिवाइस है। आर्मेचर वाइंडिंग को लैप या वेव वाइंडिंग द्वारा commutator के सेगमेंट्स पर जोड़ा जाता है। Commutator आर्मेचर की शाफ्ट पर ही लगा रहता है। Commutator स्टेशनरी कार्बन ब्रशों द्वारा जनरेटर में आर्मेचर से बाह्य परिपथ को धारा प्रदान करता है और मोटर में बाह्य परिपथ से आर्मेचर को धारा प्रदान करता है। यह हार्ड ड्रॉन कॉपर के टेपर सेगमेंट से बेलनाकार आकार का बना होता है। कॉपर के सेगमेंट्स एक दूसरे से 0.5 से 1 mm मोटे high quality mica insulating material के टुकड़ों से इंसुलेटेड होते हैं। Commutator के सेगमेंट्स को इंसुलेट करने के लिए माइका इसलिए प्रयोग करते हैं क्योंकि माइका सबसे अच्छा इंसुलेटिंग मटेरियल है और इसकी resistivity ten to power fifteen ohm twenty degree centigrade पर होती है। इन सभी कॉपर सेगमेंट के आधार में दोनों एंड पर वी शेप के खांचे बने होते हैं, जो सभी सेगमेंट मिलकर दोनों एंड पर अलग-अलग आकृति के वृत्ताकार खांचे बनाते हैं, जिनमें एंड रिंग्स के उभरे हुए अंग को फंसाकर नट बोल्ट द्वारा शाफ्ट पर कस दिया जाता है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। ये commutator का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है, इससे आप अच्छे से देख सकते हैं कि एंड रिंग्स के उभरे हुए अंग को फंसाकर नट बोल्ट द्वारा शाफ्ट पर कसा गया है। Commutator के सेगमेंट्स को टाइट इसलिए कसा जाता है ताकि ये रोटेशनल कंडीशन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से निकलकर गिर न जाएं। Commutator में सेगमेंट के आर्मेचर के पास वाले अंग कुछ उभरे हुए मतलब प्रोजेक्टेड होते हैं, जिन्हें सेगमेंट राइजर्स कहते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनमें आर्मेचर की वाइंडिंग्स के सिरों को डालकर संयोजित किया जाता है। शाफ्ट पर commutator की स्लिपिंग मतलब फिसलन को रोकने के लिए शाफ्ट की का प्रयोग किया जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। Commutator के सेगमेंट्स थोड़े टैपर होते हैं मतलब टेढ़े होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि commutator का मुख्य कार्य क्या होता है। Commutator का पहला कार्य होता है current is collected from the armature winding by means of two or more carbon brushes mounted on the commutator. मतलब यह कार्बन के ब्रशों की सहायता से करंट कलेक्शन का कार्य करता है। और commutator का दूसरा कार्य यह होता है कि यह धारा रूपांतरण मतलब करंट कन्वर्जन का कार्य करता है, मतलब यह एसी को डीसी में तथा डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। ओके, यहाँ पर कुछ commutator सेगमेंट्स को दिखाया गया है, जैसे lug type commutator segment, strap type commutator segment. Okay, thank you.